ये देखिए, आपको खुद ही यकीन नहीं होगा कि ये मशीन में डालने के बाद इसमें खुद ही निकलने लगती है, इतनी ये सॉफ्ट होती है। और अगर आपको भी घंटों मेहनत लगती है मशीन में चकली बनाने में और बहुत ही हार्ड बनती है और बहुत ही टेस्ट ज़्यादा नहीं आता है, तो इन तरीक़ों से बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। और इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही नए तरीके से, सिर्फ बेसन डाला है और बेसन में मैंने एक चीज़ ऐसी मिलाई है जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा और जब इसे छानेंगे ना तो ये डबल हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही tasty Diwali स्पेशल चकली की रेसिपी। तो सबसे पहले आपको जितना बनाना है बेसन लेना है और स्वाद अनुसार नमक डालना है। और नमक डालने के बाद अब चलिए मैं वो तरीका बताती हूँ जिससे इसका टेस्ट बढ़ेगा। तो आपको डालने हैं मिर्ची पाउडर, थोड़े से हल्दी पाउडर। अगर आपको मिर्चीपन का टेस्ट ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा सा मात्रा ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। फिर मैंने डाला है थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा मैंने क्रश करके डाल दिया है अजवाइन और थोड़े से कलौंजी। और कलौंजी डालने के बाद मैंने डाला है टेस्ट बढ़ाने के लिए दो चम्मच सफ़ेद तिल, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए। उसके बाद इसे कुरकुरा बनाने के लिए और खस्ता बनाने के लिए मैंने डाला इसमें खाने का सोडा। और उसके बाद आपको डालना है कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से डालेंगे ना तो ये जो चकली है बहुत ही क्रिस्पी बनेगी और ज़्यादा मुंह में जो हार्ड जैसे लगते हैं ना वो चीज़ नहीं आएंगे। तो ये लगभग दो चम्मच मैंने डाले हैं, डेढ़ से दो सौ ग्राम मेरे पास बेसन के आटे थे, उसमें मैंने लगभग दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाले हैं। आराम से आपको मार्केट या मॉल में मिल जाएंगी। और जो चावल के आटे का जो टेस्ट होता है उससे बहुत ही ज़्यादा बेटर लगता है। इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मैं यूज कर रही हूँ इसमें मोइन का, जो मैंने लगाया है घी से। अगर घी नहीं है तो आप तेल से भी लगा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें अगर घी से लगाएंगे ना तो इसका टेस्ट कई गुना ज़्यादा आएगा। और क्या करना, अच्छी तरह से मिक्स करके देखना है। अगर कम लग रहे हैं तो थोड़े से और घी लेना है और मुट्ठी बंद करके देखना है। अगर अच्छी तरह से मुट्ठी बंद रही है तो समझिए घी में जो मोइन है वो हमारा परफेक्टली बन चुका है। और ये देखिए मैं अच्छी तरह से मुट्ठी बांध करके दिखा रही हूँ आपको, बहुत ही अच्छी तरह से बंध रहा है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, कितना पानी डालना है जिससे ये चकली आपकी बहुत ही जल्दी बनेगी और ज़्यादा आपको मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो इसके लिए क्या करना है, हल्के से पानी लेना है, क्योंकि ये बेसन से बना रहे हैं तो बेसन ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब नहीं करता है, इसीलिए आपको ये बात का ध्यान रखना है। बस इसी में जो होता है, इसी में जो गलती होती है, तो आपको क्या करना है, हल्के हल्के पानी लेना है, एक ही बार में पूरा पानी नहीं लेना है और अच्छी तरह से आपको मैश करके इसका आटा लगा लेना है। और हाँ, आटे लगाने के बाद में आपको ये करना है, ना ज़्यादा गीला लगाना है ना ज़्यादा टाइट लगाना है। अगर टाइट लगाएंगे तो चकली बनाने में दिक्कत होगी और थोड़े से गीले लगाएंगे तो अच्छी तरह से नहीं बन पाएगी। तो ये देखिए परफेक्टली हमारा आटा बन चुका है और इसे क्या करने वाले हैं, दस मिनट रेस्ट के लिए छोड़ देने वाले हैं। अब चलिए चकली बनाने वाली मशीन को तैयार कर लिया जाए। मशीन को मतलब तैयार मतलब इसमें आपको लगाना है तेल। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी भी चकली बनाने वाली मशीन में क्या हो जाते हैं, चकली बनाने के बाद बहुत ही गंदे हो जाते हैं और जल्दी नहीं छूटते हैं ना, तो आप थोड़ा सा तेल का यूज कीजिए और अच्छी तरह से इसे लगा देना है। और ये देखिए सांचा को मैंने डाल दिया है। उसके बाद जितने भी डो थे आराम से आपको पैक कर देना है। हाँ, और जब पैक करेंगे तो थोड़ा सा आपको जगह खाली छोड़ना है, पूरा नहीं भरना है। पूरा भरेंगे तो आपकी चकली का जो है वो बहुत ही दिक्कत होगी। इसीलिए ये देखिए मैंने जितना गैप डाला है ना आपको भी इतनी गैप छोड़ने ही पड़ेंगे, उसके बाद ही अच्छी तरह से चकली की जो मशीन है वो सेट हो पाती है। ये आराम से आपको कोई भी शॉप में बर्तन वाले की दुकान में मिल जाएंगे। और इसे मैंने बनाया है बिना प्लास्टिक पेपर के। आराम से आपको थाली लेने हैं और थाली में हल्का सा आपको डाल देना है तेल और अच्छी तरह से ग्रीस कर लेना है। और ये देखिए बहुत ही इजीली बन जाएंगे और इसे निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। पुराने ज़माने में क्या हो जाते थे, प्लास्टिक में बनाए जाते थे और उसे निकालने में बहुत ही टाइम लगता था और थोड़े से डर से निकालते थे, लेकिन इस तरीके से बनाइए बिल्कुल भी डर खत्म हो जाने वाला है। और ये देखिए मशीन से लगातार निकल ही रहे हैं और सभी चकली को मैंने तैयार कर लिया है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और इसे आप महीने भर आराम से रख सकते हैं। और ये लीजिए परफेक्टली हमारा तैयार हो चुका है। अब चलिए मैं इसे छान के दिखाने वाली हूँ कि अगर आप जैसे ही चकली को डालेंगे ना तो कैसे ये साइज़ में बड़ी हो जाती है। अगर आप भी इसी तरह की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये रेसिपी आपको पसंद आती है और मेरे बताने का तरीका पसंद आता है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। और ये देखिए गैस को मैंने मीडियम फ्लेम पर गर्म कर दिया था, ज़्यादा नहीं गर्म करना है, नहीं तो क्या हो जाएंगे चकली तो सिकेंगे लेकिन क्या हो जाएंगे थोड़े से ये कच्चे कच्चे भी रहेंगे, अच्छी तरह से ये सेक नहीं पाएंगे। और ये देखिए डालने के बाद आप देख सकते हैं इसका साइज कितना डबल हो चुका है, कितने ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो बस यही करना है और क्या करना है, गैस की फ्लेम फिर से लो कर देनी है और लोही में इसे अच्छी तरह से आपको सेक के तैयार कर लेना पड़ेगा। ये देखिए पलटना है हल्के हाथों से और इसी तरह दोनों तरफ से इसे पलट पलट के आपको सेक लेना पड़ेगा। और जब इसका निकालने का टाइम होगा तब गैस की फ्लेम आपको थोड़ी सी हाई कर देनी पड़ेगी ताकि ये एक्स्ट्रा जो तेल होते हैं बिल्कुल भी नहीं सोखने वाले हैं। तो I hope ये रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो एक बैच मैंने निकाल लिया है, बस इसी तरह सभी को निकाल लेने हैं। तो आशा करती हूँ दिवाली स्पेशल नमकीन की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट रेसिपी में।